तो आज बनेंगे आपके भटूरे बिल्कुल फूले फूले और साथ ही बनाएँगे हम दिल्ली स्टाइल छोले बिल्कुल आसान तरीके से। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने छोले भटूरे बनाने के लिए सबसे पहले छोले की तैयारी करेंगे, जिसमें मैंने एक कप चाव काबुली चने यानी छोले को लिया है। इसे धो करके आपको अच्छे से धो लेना है दो से तीन बार और सोक करने के लिए वन फोर टेबल स्पून मीठा सोडा डाल करके इसे सोक कर लेना है पानी में और भिगो कर रख देना है छः से सात घंटे के लिए। आप ज़्यादा भी भिगो सकते हैं, पर छः से सात घंटे में ये तैयार हो जाते हैं। अब हम लेंगे सूजी, आधा कप सूजी ली है, इसमें एक कप पानी डाल करके सोक कर लेंगे। सूजी का यूज़ करने से भटूरे क्रिस्पी बनते हैं और फूले फूले बनते हैं, पिचकते नहीं हैं। तो इस तरह से आपको सोक कर लेना है वन कप सूजी को, आधा कप सूजी को। अब भटूरे बनाने के लिए यहाँ आपको टू कप यानी दो कप मैदा लेनी है, ढाई सौ ग्राम मैदा है, इसे इस तरह से प्रेस करते हुए लेनी है। और जहाँ पर भी आप आटा लगा रहे हैं, कोई चौड़ा बर्तन या परात या प्लेटफॉर्म, वहाँ पर इस तरह से डाल लेना है और बीच में खड्डा करके टू टेबल स्पून नमक और टू टेबल स्पून चीनी डालेंगे। जितने आप नमक ले रहे हैं उतना ही आपको चीनी डालना है, इस बात का ध्यान रखना है। वन फोर टेबल स्पून यहाँ पर मीठा सोडा डालेंगे और इसे मिक्स करके हम जो फूली हुई सूजी है ना हमारी, उसका पानी हटा करके हाथों से आपको पानी को इसे ऊपर से छान लेंगे और फिर जो ये पेस्ट है सूजी का, इसे इस तरह से हाथों से प्रेस करते हुए हमें डालना है। पानी क्योंकि एक्स्ट्रा ना चले जाए, क्योंकि ये जो सूजी है इसमें पानी काफ़ी सारा होता है तो आपका डो जो है वो गीला हो सकता है। तो आपको इस तरह से नीट करना है, इसे इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इतने से तो आटा लगेगा नहीं, तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे आटा लगाने के लिए दही का। तो दही लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके दही डालेंगे और आपको गूंथ लेना है आटे को। तो अच्छे से छः से सात मिनट आप इसे इस तरह से नीड करते रहें। जितना अच्छे से नीड करेंगे उतने ही आपके भटूरे फूलेंगे। तो बस आपकी मसाज शुरू हो जाने वाली है, आपकी हाथों की और आपकी भी और इस आटे की भी। तो अच्छे से आपको रगड़ रगड़ के इसे मसल मसल कर नीड करते रहना है। टाइमर लगा लीजिए छः से सात मिनट का और अच्छे से आपको इसे नीड करना है। जितना अच्छा नीड करेंगे उतने ही आपके भटूरे फूले फूले बनेंगे और अच्छे भी बनेंगे। तो अच्छी खासी मसाज होने वाली है आपके हाथों की। तो इस तरह से पटक पटक कर आपको इसे नीड करते रहना है जब तक ये सॉफ्ट डो तैयार ना हो जाए, बाहर से सॉफ्ट और अंदर से खुरदरा।
तो अब इसमें एक टेबल स्पून मैं ऑयल का यूज़ करूँगी और फिर से इसे नीट कर लूँगी। पहले मैंने यूज़ नहीं किया था ऑयल का, मैं बाद में यूज़ करती हूँ ताकि ये जो डो है हमारा अच्छे से तैयार हो जाए। तो इस तरह से आपको फिर से नीट कर लेना है। तो देखिए हमारा तैयार है ये आटा भटूरों के लिए, यानी अभी तो अभी इसे ढक कर के रखना है, पर आटा जो है वो तैयार हो चुका है हमारा भटूरों का। देखिए ऊपर से स्मूथ और अंदर से रफ रफ। अब इसे बॉल में एक टेबल स्पून लगाना है आपको ऑयल, जिस भी बॉल में आप रखना चाह रहे हैं इस आटे को। तो जो बॉल ले रहे हैं, जो भी बर्तन ले रहे हैं, उसमें आप क्या करेंगे, एक टेबल स्पून ऑयल लगा करके इसे इस तरह से रगड़ लेंगे उस ऑयल में और ढक्कन लगा देंगे, या तो आप कपड़ा ले सकते हैं, कपड़े से ढक करके इसे आपको कम से कम छः घंटे के लिए ढक देना है। जी हाँ, छः घंटे तो लगते ही लगते हैं भटूरों का डो तैयार होने में। आप इसे अगर अर्जेंट में बना रहे हैं तो तीस मिनट के बाद भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर अच्छे चाहिए, बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो छः घंटे तो भिगोना ही, इसको रखना ही है। अब हम करेंगे पेस्ट की तैयारी, जिसके लिए मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ प्याज और एक चम्मच अनारदाना, जिसे पीस लिया है मैंने बिना पानी डाले। और अब लेंगे एक चायदानी, जिसमें मैं डेढ़ कप पानी डाल रही हूँ। इसमें आठ से दस सूखा आंवला, अगर आपके पास है तो यूज़ करें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। तो आठ से दस सूखे आंवले डाल दिए हैं मैंने यहाँ पर, और टू टेबल स्पून चाय पत्ती डाल ली है और लो गैस पर इसे उबाल लेंगे। कम गैस पर आपको इसे उबाल लेना है। अब एक कुकर लेंगे, तो इसे साइड में रख देंगे। फिर हमें एक ले लेना है कुकर और फ्लेम को ऑन कर देंगे। इसमें टू टेबल स्पून ऑयल ले लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम खड़े मसाले, दो बड़ी इलायची, एक इंच दालचीनी, साथ ही आठ से दस काली मिर्च, एक हरी इलायची, चार से पाँच लौंग, और इसे इस तरह से मिक्स कर देना है। इसमें प्याज व अनारदाने का अब पेस्ट डाल देंगे जो हमारे पीसा हुआ तैयार किया है ना। अब इस मसाले को सेकना है और पानी छोड़ने के लिए एक टेबल स्पून यहाँ पर नमक डाल देंगे ताकि पानी छोड़ दे और अच्छे से सिकता रहे मसाला हमारा। जब एक ये थिक कंसिस्टेंसी में हो जाए तो इसमें हम डालेंगे आधा table spoon ginger garlic paste और इसे डाल करके एक मिनट के लिए फिर से इसे सेक लेंगे। अब इसमें दो टमाटर को मैंने पीस करके इस तरह से पेस्ट बना लिया है, इसमें डाल देंगे और अब इसे भी अच्छे से भून लेंगे। जब तक ये सिक रहा है ना, तब तक हम छोलों की तरफ चलेंगे। इसे अच्छे से मिला करके आपको तेल छोड़ने तक का वेट करना है। भुन रहा है तो अब हम तैयार करेंगे हमारे छोलों को। तो जो भिगो कर रखे हैं, जो वो पानी है ना, वो हम निकाल लेंगे, उसका यूज़ नहीं करेंगे।
तो देखिए हमारा टमाटर प्याज का जो मसाला है वो अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम टू टेबल स्पून छोले मसाले, अब मसालों का यूज़ करेंगे तो टू टेबल स्पून छोले मसाला, आधा टेबल स्पून पीली मिर्च का पाउडर अगर है तो आप डालें, नहीं तो आप रेड चिली पाउडर की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो रेड चिली पाउडर लिए मैंने यहाँ पर आधा टेबल स्पून, अगर आपके पास में पीली मिर्च का पाउडर नहीं है तो आप एक table spoon red chilli powder, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, आधा टेबल स्पून जीरा पाउडर डालकर इन सबको मिक्स कर देंगे। अब इसमें छोले डाल करके आपको जो आपके छोले हैं वो डाल लेंगे हम। अच्छे से आपको मिक्स करना है, ठीक है। तो अब इसमें हम छोले डाल करके इसमें वन फोर्थ टेबल स्पून मीठा सोडा, जी हाँ फिर से यूज़ करेंगे क्योंकि हम मीठे सोडे का पानी यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो इसमें मीठा सोडा डाल देना है आपको वन फोर्थ टेबल स्पून और इसे मिक्स कर देंगे। तो पूरे मसाले को हमने अच्छे से मिक्स कर देना है। अब हम इसमें एक डालेंगे मीडियम साइज़ का पटेटो, छील करके मैंने डाल दिया है इसमें, और जो आंवला चाय पत्ती का पानी है ना उसे भी छान करके इसमें डाल देंगे। तो इतने पानी से तो हमारी ग्रेवी बनेगी नहीं, इसमें हम डेढ़ से दो कप पानी डालेंगे। जितनी आपको ग्रेवी की कंसिस्टेंसी चाहिए उतना आप पानी डाल सकते हैं। डेढ़ से दो कप मैंने यहाँ पर पानी लिया है और इसे मिक्स करके हम हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और हाई फ्लेम पर कुकर का ढक्कन लगा करके पाँच से छः सीटी और फिर लो फ्लेम पर दस मिनट तक इसे पका लेना है। और जब सीटी आ जाए तो गैस बंद कर कुकर का प्रेशर रिलीज़ होने जाए। और देखिए खोल करके देखेंगे ना मैजिक कितने मस्त लग रहे हैं ना। देखिए छोले से छोले जो हैं बिल्कुल हमारे अच्छे से तैयार हो चुके हैं। जो पटेटो है उसे मैश कर लेंगे हम इस ग्रेवी में। और देखिए छोलों को मैं आपको दिखा भी सकती हूँ कि किस तरह से जो गल चुके हैं छोले। तो एक एक करके आप उठा सकते हैं छोलों को। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से गल चुके हैं। अब इसमें एक तड़के की कमी है, तो तड़का बनाने के लिए अब हम लेंगे एक तड़का पैन। तो तड़का पैन लेंगे हम, जिसमें हम टेब वन टेबल स्पून घी को गर्म करेंगे और अच्छे से पाचन के लिए हम यहाँ पर वन फोर टेबल स्पून अजवाइन और थोड़े से अदरक के लच्छे डालेंगे और पंद्रह से बीस मिनट सेक लेने के बाद इसे कुकर में तड़का लेंगे, यानी कुकर के मसाले में हम इसे डाल देंगे। तो देखिए अब आपके भटूरे के लिए छोले बिल्कुल रेडी हैं।
तो अब हम बनाएंगे भटूरे। इस आटे से हम इतने अच्छे से लोइयाँ बनाएंगे कि जो लोइयाँ हैं ना वो बिल्कुल भी सौ ब्रेक नहीं रहे, यानी टूटे नहीं और सॉफ्ट रहे, क्रैक नहीं रहे उनमें कोई भी। तो अच्छे से आपको लोइयों को तैयार कर लेना है, जैसे आप रसगुल्लों को तैयार करते हैं वैसे ही। तो आपने इसे अच्छे से तैयार करके सभी लोइयों को देखिए कितना सॉफ्ट है आटा। तो इस तरह से गोल गोल करते हुए आपको इन्हें सभी को तैयार कर लेना है बिना क्रैक किए। तो अब लास्ट में हम अब इसमें क्या करेंगे, सभी लोइयों को एक साथ जिसमें भी आप कोई भी बर्तन ले रहे हैं ना उसमें रख देंगे और थोड़ा सा अपने हाथों पर ऑयल लगा करके इन्हें टच करते हुए 10 मिनट के लिए ढक देंगे। तो 10 मिनट के लिए आपको इन्हें ढक देना है किसी कपड़े से। अब एक एक लोई लेंगे और इसे पूड़ी जैसे जैसे आप पूड़ी बेलते हैं वैसे ही आपने इसे किसी प्लेटफॉर्म पर या चकले पर बेल लेना है। तो यहाँ पर मैंने ली है कढ़ाई जिसमें तेल लिया है, थोड़ा कम ही तेल लिया है ताकि ये अच्छे से बने एक एक जो हमारा भटूरा है। तो हाई फ्लेम पर आपको तेल को गर्म कर लेना है और पूड़ी की साइज़ में हम इस भटूरे को बेल लेना है। देखिए मैंने बेल लिया है भटूरे को। अब हाई फ्लेम पर गर्म करते हुए जो तेल है ना उसमें हाई फ्लेम ही होना चाहिए ताकि आपका जो तेल है वो अच्छे से गर्म रहे, क्योंकि तेल गर्म नहीं होगा तो आपका भटूरा फूलेगा नहीं। तो तेल जितना अच्छा गर्म होगा उतना ही अच्छा आपका भटूरा फूलेगा। देखिए क्या मस्त भटूरा फूल करके रेडी हुआ है। तो आपको ऐसे घुमा घुमा करके इसे सेकना है। देखिए बिल्कुल गुब्बारे की जैसे फूल चुका है। तो इस मेथड से अगर आप बनाएंगे ना इन भटूरों को तो आपके हंड्रेड परसेंट भटूरे fulenge ही fulenge. तो अब हम इन्हें सर्व करेंगे और इसी तरह से आपको सभी भटूरों को तैयार कर लेना है। देखिए इसी तरह से आपको सभी भटूरों को तैयार कर लेना है। तो पेशेंसफुली बनाइएगा इन छोले भटूरों को। तो अब मैं इन्हें गर्मा गर्म छोलों के साथ सर्व करूंगी। तो कैसी लगी रेसिपी आपको ज़रूर से बताइएगा कमेंट सेक्शन में।